हरे कृष्णा। हिंदू धर्म में अन्य एकादशियों की तरह आमलकी एकादशी की भी विशेष महिमा है। फागुन महीने के शुक्ल पक्ष में जो पुष्य नक्षत्र में एकादशी आती है, उसे आमलकी एकादशी कहते हैं। इस दिन व्रत रखना सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ माना जाता है। आमलकी का अर्थ होता है आंवला। आंवले की प्रत्येक शाखा में भगवान का वास होता है। आंवले को शास्त्रों में उसी प्रकार श्रेष्ठ माना जाता है, जैसे नदियों में गंगा को और देवों में भगवान विष्णु को। भगवान विष्णु ने जब सृष्टि की रचना के लिए श्री ब्रह्मा जी को जन्म दिया, उसी समय उन्होंने आंवले के वृक्ष को भी जन्म दिया। भगवान विष्णु कहते हैं कि जो प्राणी स्वर्ग और मोक्ष की कामना रखते हैं, उनके लिए आमलकी एकादशी का व्रत अत्यंत ही फलदायी होता है। इस दिन भक्त मन में जो भी इच्छा लेकर उपवास रखते हैं, भगवान विष्णु की कृपा से उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। माना जाता है कि आज के दिन नहाने वाले पानी में आंवला डालकर नहाने से सभी शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन आंवले के फल का, आंवले के पौधे का दान करना चाहिए। भगवान विष्णु को भोग में आंवला जरूर अर्पित करना चाहिए और व्रत का पारण भी आंवला खाकर ही करना चाहिए। आमलकी एकादशी को रंग भरी एकादशी भी कहा जाता है। मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव का जब देवी पार्वती से विवाह हुआ था, तब वे आज के दिन ही देवी पार्वती को गोना कराकर पहली बार अपने प्रिय नगरी काशी में आए थे। तब सभी देवी देवताओं और भगवान के सभी भक्तगणों ने अबीर गुलाल से उनका स्वागत किया था। तब से ही हर साल फागुन शुक्ल एकादशी को रंगभरी एकादशी के रूप में भी मनाया जाता है। इस दिन काशी विश्वनाथ मंदिर में भगवान का विशेष श्रृंगार किया जाता है। इसीलिए आज के दिन भगवान विष्णु के साथ भगवान शिव और माता पार्वती की भी पूजा अवश्य करनी चाहिए। आपको बताते हैं, साल 2024 में आमलकी एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, एकादशी और द्वादशी कब से कब तक रहेगी और व्रत पारणा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इस बार एकादशी की तिथि प्रारंभ हो रही है 19 मार्च मंगलवार की मध्य रात्रि बारह बजकर तेईस मिनट से और एकादशी की तिथि समाप्त होगी 21 मार्च गुरुवार की सुबह दो बजकर तेईस मिनट पर, क्योंकि इस बार बुधवार को सुबह सूर्योदय से लेकर रात तक एकादशी की तिथि रहने वाली है। इसीलिए एकादशी का उपवास 20 मार्च बुधवार को ही रखा जाएगा, यानी कि रंग भरी एकादशी या आमलकी एकादशी 20 मार्च बुधवार को मनाई जाएगी। एकादशी से एक दिन पहले मंगलवार को दसवीं तिथि के नियमों का पालन किया जाएगा। आज के दिन आंवले के पेड़ की टहनी की, आंवले के फलों की पूजा की जाती है।
आंवले का दीपदान किया जाता है। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 21 मार्च गुरुवार को सुबह दो बजकर तेईस मिनट से और समाप्त होगी 22 मार्च शुक्रवार को सुबह चार बजकर चवालीस मिनट पर। इस बार गुरुवार को पुष्य नक्षत्र का शुभ योग भी बन रहा है। पुष्य नक्षत्र में की गई पूजा पाठ या की गई खरीदारी या किया गया कोई भी शुभ काम अत्यंत शुभ फल देने वाला होता है। इसीलिए आपको गुरुवार के दिन कुछ न कुछ विशेष काम जरूर करना चाहिए। एकादशी व्रत का पारण किया जाएगा 21 मार्च गुरुवार को और पारण मुहूर्त रहेगा आठ बजकर पाँच मिनट से लेकर नौ बजकर पैंतालीस मिनट के बीच में। इस समय ही आपको एकादशी का उपवास खोलना होगा और भगवान को भोग लगाते समय तुलसी पत्र और आंवला जरूर अर्पित करें और उसी को प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। जय श्री कृष्णा।